नास्त्रेदमस एक महान ज्योतिषी और भविष्यवक्ता थे। वे भविष्यवक्ता होने के साथ ही एक डॉक्टर और शिक्षक भी थे। उन्होंने अपनी कविताओं के माध्यम से भविष्य में होने वाली घटनाओं के संकेत दिए हैं। उनकी कुछ भविष्यवाणियां इतनी सटीक साबित हुई कि आज दुनिया में होने वाली हर घटना के पीछे नास्त्रेदमस के कहे शब्दों को खंगाला जाता है। अभी दुनिया कोरोना संकट से जूझ रही है और सोशल मीडिया में यह दावा किया जा रहा है कि नास्त्रेदमस ने अपनी किताब में भविष्यवाणी की थी कि दो हज़ार बीस में एक महामारी दुनिया को अपनी चपेट में लेगी। ये बीमारी इतनी खतरनाक होगी कि हजारों लोग इससे मारे जाएंगे, साथ ही इसका कोई इलाज भी नहीं होगा। हालांकि उन्होंने इस बीमारी को कोरोना वायरस का नाम नहीं दिया था, लेकिन अभी की परिस्थितियों को देखकर दुनिया उनकी इस भविष्यवाणी को कोरोना वायरस से जोड़कर देख रही है। उनकी किताब का नाम लेस प्रोफेसिस बताया जा रहा है। इसी किताब में उन्होंने द्वितीय विश्व युद्ध के वक्त फैली महामारी का भी जिक्र किया था। कोरोना, जिसका नया नाम कोविड नाइनटीन है, से अब तक दुनिया में तीन हजार से ज्यादा लोगों की जान जा चुकी है और भारत में भी सौ से ज्यादा लोगों में कोरोना के टेस्ट पॉजिटिव मिले हैं। इसके अलावा कोरोना से पहली मौत भी भारत में दर्ज हो चुकी है। ट्विटर पर नास्त्रेदमस की इस किताब के बारे में विस्तार से बताया जा रहा है। किताब के उस हिस्से की तस्वीर भी साझा की जा रही है जिसमें इस वायरस के बारे में लिखा गया था। इसमें बताया गया था कि समुद्र किनारे बसे एक शहर से इस महामारी की शुरुआत होगी, जिसकी चपेट में पूरी दुनिया आ जाएगी। इस भविष्यवाणी पर इसलिए भी विश्वास किया जा रहा है क्योंकि चीन का वुहान प्रांत समुद्र किनारे ही बसा हुआ है और यहाँ समुद्री भोज्य पदार्थों का बाजार भी लगता है और इसी शहर से कोरोना वायरस पैदा हुआ था। नास्त्रेदमस के अलावा एक लेखिका sylvia browne ने भी उन्नीस सौ इक्यासी में छपी अपनी किताब में एक ऐसी ही गंभीर बीमारी का जिक्र किया था। एंड ऑफ डेज नाम की इस किताब के पेज नंबर तीन सौ बारह में ये दावा किया गया है कि साल दो हज़ार बीस में एक निमोनिया की तरह बीमारी संसार पर हमला करेगी जो मनुष्य के फेफड़ों पर असर करेगी। इसका कोई इलाज नहीं होगा, लेकिन ये अचानक ही गायब हो जाएगी। उसके बाद दस साल बाद ये बीमारी फिर हमला करेगी और उसके बाद ये हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी। नास्त्रेदमस की बात करें तो उन्होंने अपनी भविष्यवाणी में साल दो हज़ार बीस को बर्बादी का साल बताया है। उन्होंने इस साल तीसरे विश्व युद्ध की भी आशंका जताई थी। यह भी कहा गया कि दुनिया के कई हिस्सों में गृह युद्ध जैसे हालात बन सकते हैं। दुनिया के हालात पर नजर डालें तो पाँच सौ साल पहले की गई फ्रांस के इस ज्योतिषी की भविष्यवाणी सच साबित होती दिखाई दे रही है। मध्य पूर्व के देशों में युद्ध के हालात बने हुए हैं और एक वर्ग विशेष का यूरोप के देशों में षड्यंत्र पूर्वक जनसंख्या बढ़ाना युद्ध की आशंकाओं को जन्म दे रहा है। उनकी किताब में बताया गया था कि बदलते मौसम के कारण भी दुनिया को कई प्रकार की आपदाओं का सामना करना पड़ सकता है।
आजकल जलवायु परिवर्तन एक वैश्विक मुद्दा बना हुआ है। इसी साल ऑस्ट्रेलिया और अमेज़न के जंगलों में लगी भीषण आग और कोरोना वायरस की चपेट में आई दुनिया उनकी इस भविष्यवाणी को सच साबित करती नजर आ रही है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिए और अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।